जैसरी कृष्णा राधे राधे जोतिस्तास्त्र में गरहों से लेकर ब्यक्ति की किस्मत तक हर एक चीज को बताया गया है विस्तार से और आप अपने घर में पुजा पाट तो करती होंगे एक दीपक भी जलाते होंगे लेकिन कौन सा दिया जलाने से कौन सा तेल का दिया जलाए कि जीवन की मुश्किले समाप्त हो जाए वैसे तो हर रासी के लिए हर एक बस्तू अलग अलग बस्तू लकी होती है लेकिन आज हम तेल की बात करेंगे तो आप अपने भागे को रासी के अनुसार भी तेल का यूज करके चमका सकते हैं लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कि वो कौन से तेल का आप परियोग करें कि आपका भागे आपका साथ देने लगे जीवन की मुस्किले समाप्त हो जाए तो सबसे पहली बात कि दीपक कितने प्रकार के होते हैं देखें दीपक तो बहुत तरके होते हैं जैसे कि आप चांदी का बहुत साई लोग दिया बेवार करते हैं मिट्टी का बेवार करते हैं लोहे का करते हैं बहुत साई लोग आटे का दिया बेभार करते हैं, तामबे का करते हैं, पीतल का करते हैं, लेकिन ज्यादा तर लोग मिट्टी के ही दीपक का परियोग करते हैं और ये सबसे ज्यादा सुध और सुभमी बाना जाता है, एकदम से सुभ, तो दीपक किस उदेश से जलाया जा ये माइने रखता है, तब जाकर आप सही तेल का परियोग कर पाएंगे और दिया उसी अनुसार जलाएं तो आपकी मनुकामना पूर्ण होती है, तो सबसे पहली बात, जब भी आप आटे का दिया लगाते हैं, तो ये दीपक में घी ही जलता है, याद रखिए, आटे का द जलाया जाता है, और दीपक, इसी दीपक से पूजा करने से सबसे ज़्यादा ये सुमाना जाता है, आटे का दिया और उसमें घी डालकर प्रयोग होता है, यानि इसमें आप तेल नहीं डासें, लेकिन आर्थिक तंगी से मुस्किल से बचने के लिए, रोजगार में बरकत के लिए, आप अपने घर में जब पूजा पाट करते हैं, तब सुभा के समय एक दीपक जलाएं, आपके घर में जो भी धातू है, मिट्टी है, आटे का भी जला सकते हैं, उसमें घी डालकर लाल धागे की बाती, याद रखिए, लाल धागे की बाती, डालकर एक लौंग क आपको मिले, तो हमेशा याद लखिए, आप घी का या तिल के तेल का दिया जलाएं, इससे क्या होता है, घी या तिल के तेल का दिया जलाने से, आपकी समस्त मनो कामना पूर्ण होती है, आपकी जो इच्छाएं हैं, जो आपके सपने हैं, अब आपने मनत मान लग रहा है, मेरे बच्चे का नौकरी लग जाए मेरे घर हो जाए मेरे पती का बरकत हो स्वास्त अच्छा हो जाए तब ऐसे में आप तिल का तेल या घी का दिया लगाना शुरू कर दे लेकिन एक लॉंग जरूट डालेगा घी का दीपक जलाएंगे तो तिल के तेल के दिया में कुछ नहीं भी डाले तो भी जलेगा पर मन्नत के लिए लॉंग डालना आवस्थिक है अब जिसे लोग सर्सों का तेल का दिया जलाते हैं कब जलता है जब सत्रू बहुत परिसान करें तब सत्रूं से बचने के लिए हैरब जी के यहां सर्सों के तेल का दिया लगाना शुरू कर दे याद रखिए सर्सों तेल का दिया लगाना शुरू कर दे यकीन मानिए सत्रू संथ हो जाएंगे आपका बाल भी बाका नहीं कर वाई और सूरी देव को अगर आपर सर्ण करना चाहते है तो भी सर्सों का तेल का दिया लगाया जाता है सूरी देव के लिए क्योंकि यहाँ पर सूरी बहतर हो जाए तो सरकाई नोकरी की सम्मावना बढ़ जाती है जीवन में मान समान बढ़ता है आपका स्वास्थ अच्या रहता है तिल के तेल का दिया जैसे हमने अभी आपको बताया कि आखिल क्यों जलाया जाजा देखिए सनी ग्रह से सीधा सम्मंद काला तिल का है और सनी ग्रह आपदा से मुक्ति साड़े साती है धाया है सनी का प्रकोफ है आपको लगता है जीवन में मुस्किल जादा बढ़ गई है तब तिल के तेल का दिया जलाना आप सुरू करते हैं अपने घर में पुजा स्थान पर सूभ भी जला सकते हैं साम में भी जला सकते हैं आपकी मरजी पर है और इससे महुए का तेल का दिपग तो पती की लंबी उम्र के लिए मनोकामनाओन की पूर्ती के लिए आप अपने घर के मंदिर में महुए का तेल का दीपग जलाना शुरू करते हैं इसे आपके पती के जो आयू है वो लंबी होगी और हर तरह की मनोकामना पुरी होती है, सुक्सो भागे बढ़ता है अलसी का तेल, अलसी का नाम सुना होगा, अगर राहु के तू परेसान करे, राहु के तू गरह की दसा को सांथ करने के लिए, आप अपने घर में अलसी के तेल का दिपक जलाईए, अगर राहु के तू कुंडली में बिगर जाये, जीवन में आकस्मिक समस्याएं, भूत प्र दूर मिलाकर, वही चमेली का तेल, तो हनुमान जी की किरपा आप चाहते हैं, कि हमेशा आपको मिलती रहे, तब आप तीन मुखी दीपक, याद रखिए, एक दीपक में तीन बाती होगी, या फिर दो बाती होगी और तीन सिरा जलेगा, याद रखिए, तो ये दिया आप जब आप हनुमान जी के सामने जलाते हैं, चमेली का तेल डाल कर, तब आपकी हर मुनो कामना पूर होती है, और हनुमान जी आपके हर बिगन बादाओं को हर लेते हैं, सत्रूं से मुख्ति दिलाते हैं, वैसे तो गनेश जी की किरपा पाने के लिए भी तीन बातियों वाल जाते हैं, तो वैसे तो चार मुख्ः भी दिया जला जाता है, आपके घर में जलता होगा, तो चार मुख्ः दिपक जो जलता है, उसमें आप ट्या डाल कर जलाएं, और कौन से देबता को परसंद करें, देखिए, भैरब देब जो है ना उनको परसंद करने के लिए आप चार मुख्ः बाला सरसों के तेल का दिया जला सकते हैं, याद रखिए, चार मुख्ः दिया जला सकते हैं, पर सरसों का तेल डाल कर भैरब देब को परसंद करने के लिए, जीवन के सारे कस्टी दूर हो जाते हैं, जब आप चार मुख्ः दिया जलता है, आप पुजा कर आर्थी करते होंगे जब भी पुझा पांट में तो प्वांच मुखा दिया जलाते हैं क्यूं जलता है देखिए किसी भी केस मुकदमे से बचने के लिए ये अगर आप फस गया है तो उससे मुक्ति पाने के लिए उसमें विजय स्रीप्राप्ट करने के लिए भगवान कार् आगे की बाती लेते हैं उसमें साथ धागा ले लिजिएगा और उसको एक ही जगा जलाईए आप यकीन मानिए मालक्षमी की किरपा घर में खूब बरसेगी और इस दीपक में घी होगा हमेशा इसमें एक लॉंग जरूर डालिएगा बारा मुखा भी दीपक जलाया जाता है उसी तरह बारा धागा ले ले एक ही जगह और घी या सष्णू का तेल डालिए या फिर आप नुई की पतली बाती बडाले बारा और उसको एक बाति का बाति का बाति का दिपक भगवान स्री हरी विष्णु को परसंड करने के लिए जलाए जाता है तो आप सोलाबाति कैसे बनाएंगे वही लाल धागा में तीन बातिया होती है आपने देखा होगा मुली धागा में तो उसको काट लीजे 16 धागा पत्ली पत्ली एक साथ मोड लीजे और स्री हरी बिष्णों के सामने रोज जलाना शुरू कर दें तो आप के लिए यहाँ पर स्री हरी की किरपा मिलेगी अगर कुंडली में गुरू का कमजोर है या आप च जलाएं और सत्रूं से बचने के लिए किसी भी पत्ती का निवारन के लिए हमेशा ही मद्य से उपर उठेवे दीपक परियोग में लाना चाहिए यानि बीच में उठावा होता है आप उसमें बाती लगा के उपर करते हैं इक दिया होता है वह वाला दीपक जलाएंगे तो कॉन सा डिया जलाने से जीवन की मुश्किलय समापध होती है आप इसकी क्लिए रासी अनुसार भी जला सकते हैं आप अपने घर को तेल का लोंग आ 놀ाना सामके सुरू कर दीजे आप का देख़ेगा जीवन के हर कश्ट दूर हो जाएंगे अगर आप दिसब रासी के हैं तो भाग्योदे के लिए जैतुन के तेल का दिया आप जलाना अपने घर के पुजास्तान पर सुरू कर दीजे भाग्योदे होगा अगर आप मीठुन वाले हैं वो सूरज मुखी के तेल का प्रयोग करेंगे दीपक जलाने में तो आपका दिंदुना राच चोगुना तरक्की होगा जो कन्या वाले हैं वो चमेली का तेल का दिया बुद्धवार को पीपल के पेड़ की नीचे सामके वक्ते जलाएं तो आपकी किसमत चमकेगी जो तुला वाले हैं चमेली या कपूर के तेल का दिया अगर आप लगाएं अपने घर के पुझा स्थान पे तो भाग्योदे होता है जो ब्रिस्चिक वाले हैं अपने घर के मुख्य द्वार पर चमेली के तेल का दिया लगाएं तो जीवन की हर मुस्किले समाप्त हो करते हैं आप चाहएं, सामग के समय दिया वाती ना मि बाले बयाँ, मीन बाले भाग्योदे के लिए नारील का प्रपार चन्दन 버गा करें, यह की सबक्तिन अजलानाने जानकारी आचोचाताए बना आप लाइकंभीर, श्रकारी नंगारा, खाताए टेश्टते है, भाल।